Hello friends, welcome to L S food life. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ हेल्दी और कुरकुरे pakoda recipe. और आज जो मैं पकोड़े बनाने वाली हूँ वो है वाटरमेलन, यानी कि तरबूज से बनाने वाली हूँ। और मैं सत लगा के कह सकती हूँ इस तरह से तरबूज के पकोड़े किसी ने नहीं बनाए होंगे। और आप देख सकते हो ऊपर क्रंची और अंदर कितना जूसी है। और ये बिल्कुल Unique Recipe है। और इस पकोड़े को हम बहुत ही सिंपल वे में बनाएंगे। तो चलिए आज की रेसिपी को शुरू करते हैं। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक या शेयर करना ना भूलें, साथ ही Well Icon को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो तरबूज के पकोड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तरबूज ले लिया है और ये करीब 500 ग्राम है। तरबूज को मैंने इस तरह से तिकोन में काट लिया है, आप देख सकते हैं। आप चाहे तो तरबूज को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के भी पकोड़े बना सकते हैं, या फिर आपको जो भी डिज़ाइन बस शेप पसंद है आप उसी शेप में काट के आप पकोड़े बना सकते हैं। और तरबूज के जो बीज है वो मैंने निकाल लिया, आप देख सकते हैं, क्योंकि तरबूज के बीज के साथ तो हम पकोड़े बना नहीं सकते। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में और इसका बैटर तैयार कर लेंगे। तो इस बॉल में हम आधा कप मैदा डाल देंगे। आप मैदा और कॉर्नफ्लावर दोनों मिक्स करके फिर बैटर तैयार कर सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ मैदा यूज़ कर रही हूँ। साथ ही इसमें हम डालेंगे आधी छोटे चम्मच चिली फ्लेक्स और आधे छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं अगर आपको तीखा कम या ज़्यादा चाहिए। फिर हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटे चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर अगर आपको पसंद है तो डालिए, या फिर आप धनिया पाउडर स्किप कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। एक चौथा छोटा चम्मच आमचूर। अभी जो भी हमने ड्राई इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं, मतलब जो भी सूखा मसाला हमने यूज़ किया है, वो हम अच्छी तरह से मैदा के साथ मिक्स कर लेंगे। इसमें हम बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची भी यूज़ करेंगे। ये करीब दो हरी मिर्ची को मैंने बारीक काट लिया है। और अगर आपको तीखा कम या ज़्यादा चाहिए तो आप हरी मिर्ची कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जो भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ किए हैं वो अच्छी तरह से मैदा के साथ मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं। जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके पानी, क्योंकि अगर आप एक ही बारी में पानी डालेंगे तो क्या होगा, बैटर पतला हो जाएंगे। और बैटर पतला बिल्कुल नहीं चाहिए हमें, बैटर गाढ़ा चाहिए। जो नॉर्मली हम पकोड़े के लिए बैटर तैयार करते हैं उससे काफ़ी हद तक गाढ़ा चाहिए वाटरमेलन की बैटर, क्योंकि अगर आप बैटर पतला तैयार करेंगे तो क्या होगा, जब आप पकोड़े तलेंगे मतलब पकोड़े फ्राई करेंगे, क्योंकि वाटरमेलन पानी रिलीज करते हैं, मतलब पानी छोड़ता है, तो फ्राई करते वक्त हाथ या मुंह जलने की चांसेस रहते हैं, इसीलिए नॉर्मल बैटर से काफ़ी हद तक जब आप वाटरमेलन के लिए बैटर तैयार कर रहे हैं तो वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा होनी चाहिए ताकि हाथ और मुंह ना जले। तो ये बात आप ध्यान में रखिए, जब भी आप वाटरमेलन की बैटर तैयार कर रहे हैं तो बैटर नॉर्मल बैटर से गाढ़ा होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं बैटर हमारा तैयार है और जो बैटर का थिकनेस है वो नॉर्मल बैटर से काफ़ी हद तक गाढ़ा है। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में और पकौड़े फ्राई कर लेंगे। तो सबसे पहले हम जो वाटरमेलन हमने काट के लिए, मतलब जो तरबूज लिए, उसे हम इस बैटर में कोटिंग कर लेंगे अच्छी तरह से। फिर हम तेल में डालेंगे, लेकिन हाथ बचा के तेल उछाल के हाथ में नहीं आनी चाहिए। और पकोड़े डालने के बाद इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम इसे फ्राई कर लेंगे पाँच छः मिनट, क्योंकि इसे फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेंगे। और क्योंकि तरबूज के पकोड़े तो कच्चा रहने का तो कोई चांस ही नहीं है। और जब पाँच छः मिनट हो जाए फिर हम इसे पलट देंगे और दो तीन मिनट इस साइड से भी मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। और एक मिनट लास्ट में पलटते हुए ये दोनों तरफ फ्राई कर लेंगे, क्योंकि एक क्रिस्पी भी होंगे और अच्छा भी लगता है खाने में। तो पहला बैच हमारा तैयार है, मतलब पकोड़े फ्राई हो चुका है, आप देख सकती हो। और कलर भी गोल्डन ब्राउन हो चुका है और ये देखने में भी बहुत ही क्रिस्पी है, बहुत ही लाजवाब है और इसे बनाना भी आसान है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। सेम इसी तरह बचा हुआ तरबूज को भी हम पकोड़े तैयार कर लेंगे, मतलब पकोड़े बना लेंगे। और इसे बनाना आसान है और इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त है, लाजवाब है। और तरबूज के पकोड़े किसने नहीं बनाया होंगे इस तरह से। तरबूज के छिलके के पकोड़े काफ़ी लोगों ने यूट्यूब में वीडियो अपलोड किया है, लेकिन इस तरह से तरबूज का पकोड़े किसने नहीं किए होंगे। ये बिल्कुल Unique Recipe और इसे बनाना भी आसान है, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। मिनिमम ये बनाने में पंद्रह से बीस मिनट में बन के तैयार हो जाते हैं। तो तरबूज के पकोड़े सारा हमारा बन चुका है। गैस हम बंद कर देंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे, यानी कि इसे सर्व कर लेंगे। आप इस पकोड़े को शाम की चाय के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर अगर कोई मेहमान आ जाए तो आप फटाफट बना के सर्व कर सकते हैं। और इसे आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए, क्योंकि क्योंकि वाटरमेलन जूसी होते हैं। अगर आप पकोड़े बना के थोड़ी देर बाद सर्व करेंगे तो क्या होगा, ये सॉफ्ट हो जाएंगे, जो कि उतना क्रिस्पी भी नहीं होंगे और खाने में उतना अच्छा नहीं लगेंगे। तो आप इसे गर्मा गर्म बना के सर्व कीजिए, क्रिस्पी भी होंगे, खाने में भी अच्छा लगेंगे और बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त टेस्ट है, क्योंकि वाटरमेलन सेहत के लिए भी सही है और ये अच्छा भी लगता है, क्योंकि वाटरमेलन खाने में इतना अच्छा लगता है तो सोचिए पकोड़े कितना अच्छा लगता होगा। और मैं शर्त लगा के कह सकती हूँ, इस तरह से वाटरमेलन के पकोड़े किसी ने नहीं अपलोड किए होंगे, क्योंकि काफ़ी लोगों ने वाटरमेलन की छिलके के पकोड़े अपलोड किए हैं, लेकिन वाटरमेलन के पकोड़े नहीं किए। तो ये बिल्कुल Unique Recipe है और इसे बनाने में मिनिमम पंद्रह से बीस मिनट, मतलब पंद्रह से बीस मिनट में बन के पकोड़े तैयार हो जाते हैं।
इस पकोड़े को आप 15 से 20 मिनट में बना के सर्व कर सकते हैं गर्मा गर्म। और मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ, आप देख सकते हो ऊपर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट है, क्योंकि वाटरमेलन बहुत ही ज़्यादा मतलब वाटरमेलन पानी से भरपूर होता है। और इसीलिए मैंने कहा जब आप इसके लिए बैटर तैयार करें तो बैटर नॉर्मल बैटर से काफ़ी गाढ़ा होना चाहिए। आप देख सकते हैं कितना जूसी है, मतलब अंदर से जूसी और बाहर क्रिस्पी है। आई होप आज का रेसिपी आपके फैमिली को पसंद होंगे। आप मुझे Instagram या Facebook में फॉलो कर सकते हैं। अगर आप इस channel में नए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर दें। यदि आपका कोई suggestion है तो comment के ज़रिए आप मुझे कह सकते हैं। तो चलिए अब हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.